हेलो एवरीवन, आज के इस video में हम डिस्कस करेंगे Atmospheric pollution से रिलेटेड एक बहुत ही important topic that is acid rain. तो जैसे कि आपको पता है, पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था Atmospheric pollution के इंट्रोडक्शन के बारे में और मैंने आपको वहां पर बताया था कि हम Atmospheric pollution के तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट Effects के बारे में हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे और उनमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है, बहुत इंपॉर्टेंट इफेक्ट जो है because of Atmospheric pollution, वो है Acid rain. तो आज के इस video में हम सिर्फ Acid rain के बारे में डिस्कस करने वाले हैं और Acid rain के बारे में हम डिस्कस क्या करने वाले हैं, सबसे पहले Formation of acid rain, कि ये Acid rain फॉर्म कैसे होती है, कैसे Acid rain एग्जिस्टेंस में आती है। दूसरा Effects of acid rain, कि जब Acid rain अर्थ में फॉल होती है तो उसके आपको क्या-क्या Effects देखने को मिलेंगे। और तीसरा कि हम इस Acid rain को, क्योंकि ये बहुत अच्छी चीज तो है नहीं आपके लिए, तो हम इस Acid rain को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं विद Acid rain. सबसे पहले इस Acid rain को हम समझते हैं कि ये Acid rain होती क्या है। तो पहले मैं थोड़ा सा ब्रीफ में आपको समझा देता हूं कि एक्चुअल प्रोसेस होता क्या है। तो जब भी Atmospheric pollution होता है, atmospheric pollution because of presence of some harmful gases in your atmosphere, तो ये कुछ गैसेस होती हैं जैसे सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स हो गए, तो ये आपके एटमॉस्फेयर में रिलीज हो जाते हैं। अब ये गैसेस जब एटमॉस्फेयर में रिलीज होती हैं तो ये एटमॉस्फेयर में जो मॉइस्चर प्रेजेंस होता है, जो ह्यूमिडिटी प्रेजेंस होती है, यानी कि वाटर वेपर जो प्रेजेंस होता है, प्रेजेंट होता है एटमॉस्फेयर में, उसके साथ कंबाइन होते हैं और उसके साथ कंबाइन होके फॉर्म करते हैं कुछ एसिड्स, जैसे carbonic acid, nitric acid, nitrous acid, sulphuric acid, sulphurous acid. तो आपके एटमॉस्फेयर में ये सारे एसिड्स फॉर्म हो जाते हैं। अब एक बार ये एसिड्स फॉर्म हो जाते हैं एटमॉस्फेयर में और जब भी रेन होती है तो ये एसिड उस रेन के साथ मिलके आपके अर्थ में आ जाते हैं। इसको हम कहते हैं Acid rain, क्योंकि ये एसिडिक होती है। तो basically the rain which is acidic in nature is acid rain. And why it is acidic in nature? Because of presence of, और you can say formation of acids in your atmosphere. तो आज हम यही समझेंगे सबसे पहले कि फॉर्मेशन कैसे होती है इन एसिड्स की इन योर एटमॉस्फेयर, क्योंकि Atmospheric pollution का ही एक पार्ट है। तो बेसिकली कौन-कौन से एसिड्स के बारे में आपको ध्यान रखना है, आपको ध्यान रखना है, वैसे कार्बोनिक एसिड भी एक एसिड होता है, लेकिन ये इतना इंपॉर्टेंट एसिड नहीं है। आपको ध्यान रखना है H two S O three यानी कि sulphurous acid, H two S O four यानी कि sulphuric acid, then H N O two nitrous acid and H N O three nitric acid. वैसे इसके अलावा एक एच टू सी ओ थ्री भी होता है, that is carbonic acid, but क्योंकि ये इतना स्ट्रॉन्ग एसिड नहीं होता है तो इसका कोई खास हार्मफुल इफेक्ट नहीं होता है। लेकिन ये बाकी के जो चार एसिड्स हैं ये काफी स्ट्रॉन्ग एसिड्स हैं, काफी हार्मफुल इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा इनकी वजह से। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं कि किस तरीके से ये एसिड्स फॉर्म होते हैं। तो जब बेसिकली ध्यान रखिए, ये जो एसिड्स फॉर्म होते हैं, जैसे सल्फ्यूरस एसिड है, ये सल्फर डाइऑक्साइड की वजह से फॉर्म होता है, ये सल्फर ट्राइऑक्साइड की फॉर्म वजह से फॉर्म होता है, और ये दोनों नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की वजह से फॉर्म होते हैं, और कार्बोनिक एसिड कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से फॉर्म होता है। अब सबसे पहले हमको इनके सोर्स को लोकेट करना है कि ये सोर्स है क्या इनका, ये कहां से आपके एटमॉस्फेयर में आते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं with sulphurous acid and sulphuric acid कि ये कैसे फॉर्म होते हैं। मैंने आपको बताया सल्फर डाई और सल्फर ट्राइऑक्साइड की वजह से। तो शुरू से देखते हैं कि ये आते कहां से हैं। आप जब भी फॉसिल फ्यूल्स बर्न करते हो, देखो सल्फर जिन भी चीजों में प्रेजेंट होगा, अब सल्फर कहां होता है, एक तो ऑर्गेनिक कंपाउंड जो होते हैं, ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जो होते हैं, ऑर्गेनिक मैटर जितना भी होता है, चाहे वो प्लांट्स हो चाहे एनिमल्स हो, हमारी बॉडी में बहुत कम क्वांटिटी सल्फर की प्रेजेंट होती है। इसकी वजह से क्या होता है कि जब भी आप इसको बर्न करते हो उस ऑर्गेनिक मैटर को, यानी कि आप प्लांट्स को या जो एनिमल्स का डेड रिमेन्स होते हैं उनको बर्न करते हो, उनको जलाते हो, तो यहाँ पे प्रोड्यूस होती है, क्योंकि उसमें जो सल्फर होता है, सल्फर ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होके क्या फॉर्म करता है, सल्फर डाइऑक्साइड फॉर्म करता है। ध्यान रखिए, फिर से मैं समझा देता हूं, जिन भी बॉडीज में सल्फर होता है, जनरली किस में होता है, ऑर्गेनिक मैटर में, मतलब हमारी बॉडीज में, एनिमल्स में, प्लांट्स में, तो जैसे कोल वगैरह भी होता है, तो उनमें कुछ इम्प्योर, क्योंकि हंड्रेड परसेंट प्योर कार्बन तो होता नहीं है उसमें, तो कुछ इम्प्योरिटीज होती हैं सल्फर जैसी, तो वो ऑक्सीडाइज होकर क्या फॉर्म करते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड फॉर्म करते हैं। उसके अलावा क्योंकि ये बर्निंग जो होती है ये तो कहीं भी होती है, इंडस्ट्रीज में होती है हमारे पास, चाहे वो प्लांट्स होते हैं। अब कुछ प्लांट्स होते हैं जहां पे हम जानबूझ के सल्फर डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करते हैं, जैसे कि पायराइट्स जो होते हैं, पायराइट बर्नर्स, या आप कह सकते हो जहां पे हम सल्फ्यूरिक एसिड प्रोड्यूस करते हैं, तो वहां पे क्या होता है, सल्फर डाइऑक्साइड फॉर्म की जाती है पहले सल्फर को बर्न करके, सल्फर को, या फिर सल्फर की कुछ ओर्स होते हैं जिनको हम पायराइट्स ओर कहते हैं, जैसे एफ ई एस टू जैसी ओर्स होती हैं, तो इनको जब बर्न करते हैं तो इनको बर्न करके जिन भी सब्सटेंसेस में सल्फर होता है, सल्फर क्या करता है, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है और सल्फर डाइऑक्साइड फॉर्म कर लेता है। तो पहले ये समझ लीजिए कि सल्फर कहाँ था, कहाँ था सल्फर, ऑर्गेनिक मैटर में होता है या फिर कुछ ओर्स में प्रेजेंट होता है। ओर्स जनरली मेटल्स के कुछ कंपाउंड्स होते हैं, उनको हम ओर कहते हैं, नेक्स्ट ईयर आप उसके बारे में भी पढ़ोगे। तो सल्फर और ऑक्सीजन मिलकर क्या फॉर्म करते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड। जब भी हम सल्फर को बर्न करते हैं, सल्फर को स्पेशली नहीं बर्न करते हैं, सल्फर ऑर्गेनिक मैटर में हो सकता है या फिर ओर्स में हो सकता है। अब एक बार सल्फर डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो गया, सल्फर डाइऑक्साइड गैस है और ये गैस एटमॉस्फेयर में चली जाती है। अब ध्यान रखिए, जब भी ये गैस एटमॉस्फेयर में जाएगी तो हो सकता है कि एटमॉस्फेयर में उसको मॉइस्चर मिल जाए, हो सकता है क्योंकि एटमॉस्फेयर में मॉइस्चर होता ही है, वाटर वेपर होता ही है, और ये फॉर्म करेगा फिर H2SO3, यानी कि this is your sulphurous acid. ये क्या है? Sulphurous acid. तो इस तरीके से सल्फ्यूरस एसिड फॉर्म होता है आपके एटमॉस्फेयर में। कभी-कभी क्या होता है कि ये सल्फर डाइऑक्साइड जो होता है, sulphur dioxide sulphurous acid form करने से पहले अगेन फर्दर ऑक्सीडेशन होता है इसका, यानी कि ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो जाती है और सल्फर ट्राइऑक्साइड भी फॉर्म कर लेती है, क्योंकि ये इजीली सल्फर ट्राइऑक्साइड फॉर्म कर सकती है। तो सल्फर डाइऑक्साइड कन्वर्ट हो जाती है किसमें? सल्फर ट्राइऑक्साइड में। और सल्फर ट्राइऑक्साइड जब मॉइस्चर के साथ, एटमॉस्फेयर में जो मॉइस्चर है यानी कि वाटर वेपर जो है उसके साथ कंबाइन होती है तो ये फॉर्म करता है H2SO4। आपको पता ही है H2SO4 होता क्या है, H2SO4 is sulphuric acid. तो इस तरीके से आपका सल्फ्यूरस और सल्फ्यूरिक एसिड फॉर्म होता है एटमॉस्फेयर में। देखिए बहुत सिंपल है, सल्फर ऑर्गेनिक मैटर में प्रेजेंट होता है, कुछ कंपाउंड्स में और प्रेजेंट होता है, जैसे मैंने बोला पायराइट ओर्स जितने भी होते हैं, जैसे आयरन पायराइट होता है, क्यूप्राइट ओर्स जो होती हैं, कॉपर पायराइट ओर जो होती हैं, उनमें प्रेजेंट होता है सल्फर। तो जब भी हम इनको बर्न करते हैं तो बर्न करके सल्फर प्रेजेंट जो होता है इनमें वो ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होकर सल्फर डाइऑक्साइड गैस फॉर्म कर लेता है। ये सल्फर डाइऑक्साइड गैस जो अगर वाटर वेपर के साथ यानी कि मॉइस्चर के साथ कंबाइन हुआ तो सल्फ्यूरस एसिड फॉर्म कर लिया, और अगर ये उससे पहले ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो गया, यानी कि क्योंकि आपको पता ही है कि एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन भी है तो कुछ ऑक्सीजन के साथ भी कंबाइन होगी तो सल्फर ट्राइऑक्साइड फॉर्म कर लेगा। और फर्दर फिर से सल्फर ट्राइऑक्साइड क्या होती है, वाटर वेपर के साथ यानी कि मॉइस्चर के साथ कंबाइन होती है और सल्फ्यूरिक एसिड फॉर्म करती है। तो इस तरीके से सल्फ्यूरस एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड आपके एटमॉस्फेयर में बन जाते हैं। तो I hope कि आपको इतना समझ में आ गया होगा कि सल्फ्यूरस एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड आपके एटमॉस्फेयर में बनते कैसे हैं। अब आ जाते हैं हम बाकी के दो और एसिड्स में, that is nitrous acid and nitric acid. तो यहां पे ये तो समझ में आ गया होगा। अब नाइट्रस एसिड और नाइट्रिक एसिड कहां से आते हैं, तो इसका ध्यान रखिए, नाइट्रोजन आपके एटमॉस्फेयर में ऑलरेडी प्रेजेंट होती है, करेक्ट, और ऑक्सीजन भी होती है। लेकिन खास बात क्या है कि ये जो नाइट्रोजन होती है और ऑक्सीजन जो होती है, क्योंकि नाइट्रोजन ऑक्सीजन तो रिएक्टिव गैस है, आपको पता है बहुत रिएक्टिव गैस है ऑक्सीजन, लेकिन नाइट्रोजन बहुत ही कम रिएक्टिव गैस है। तो नाइट्रोजन जनरली ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट नहीं करती है। ये पॉइंट हमेशा याद रखना कि नॉर्मल कंडीशंस में नाइट्रोजन कभी भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट नहीं करती है। तो फिर कब करती है? ये रिएक्ट करती है एक्सट्रीम कंडीशंस में, बहुत ही ज्यादा हाई टेम्परेचर पे। तो दो केसेस ध्यान रखना, बहुत ही ज्यादा हाई टेम्परेचर कब जनरेट होता है, एक तो क्योंकि एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन दो, दोनों हैं, तो ये एटमॉस्फेयर में ही बन जाती है बहुत इजीली जब बहुत हाई टेम्परेचर हो जाता है। और ऐसे तो होता नहीं है एटमॉस्फेयर में बहुत हाई टेम्परेचर कब होता है, ये होता है ड्यूरिंग लाइटनिंग डिस्चार्ज। जब भी बिजली कड़कती है तो जो ये बिजली कड़कती है, लाइटनिंग डिस्चार्ज जब भी होता है तो उस रीजन में, जिस रीजन में लाइटनिंग डिस्चार्ज होता रहता है, जिस रीजन में लाइटनिंग होती रहती है, उस रीजन में बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर जनरेट हो जाता है, लगभग थ्री थ्री थाउजेंड डिग्री सेल्सियस के आसपास। और इस टेम्परेचर पे नाइट्रोजन भी रिएक्ट कर लेती है ऑक्सीजन के साथ और क्या फॉर्म करती है, एनओ यानी कि नाइट्रिक ऑक्साइड फॉर्म करती है। इस तरीके से नाइट्रिक ऑक्साइड फॉर्म होता है। तो ध्यान रखिए नाइट्रिक ऑक्साइड सबसे पहला ऑक्साइड है जिसकी वजह से बाकी की प्रॉब्लम्स होती हैं, मतलब पॉल्यूशन क्रिएट होता है। लेकिन डायरेक्ट नाइट्रिक ऑक्साइड, जो नाइट्रिक ऑक्साइड है वो रिएक्ट नहीं करता है या वो डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल नहीं होता है। और समझ लीजिए नाइट्रोजन और ऑक्सीजन जो है एटमॉस्फेयर के, वही आपस में रिएक्ट करते हैं, लेकिन नॉर्मल नॉर्मल सर्कमस्टेंसेज में ये रिएक्ट नहीं करते हैं। इनको रिएक्ट करने के लिए क्या चाहिए होता है, बहुत हाई टेम्परेचर। अब आप खुद सोचिए कौन सी जगह ऐसी है जहां पे एयर भी प्रेजेंट हो, क्योंकि एयर में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन दोनों होती हैं, तो रिएक्ट तो ये दोनों ही करेंगे, लेकिन कब करेंगे, हाई टेम्परेचर। तो जहां जहां पे हाई टेम्परेचर होता है बहुत ज्यादा, वहां वहां पे ये आपको नाइट्रिक ऑक्साइड मिल जाएगा। तो जैसे कि ये तो आपका नेचुरल फिनोमिनन हो गया जो मैंने लाइटनिंग डिस्चार्ज के बारे में बताया। उसके अलावा जो आपके इंटरनल कंबशन इंजन्स होते हैं, अब आपका हो गया इंटरनल कंबशन इंजन्स क्या होते हैं, इंटरनल कंबशन इंजन्स एक्चुअली वो होते हैं जिनमें जो फ्यूल होता है वो इंजन के अंदर ही बर्न होता है। किसमें होता है ये, जो हमारी गाड़ियां जो होती हैं, जितने भी व्हीकल्स होते हैं, उनका जो इंजन होता है वो एक्चुअली इंटरनल कंबशन इंजन ही होता है। तो उस इंटरनल कंबशन इंजन में हम जब फ्यूल को बर्न करते हैं, क्योंकि उसके अंदर फ्यूल बर्न होता है और उस फ्यूल को बर्न करने के लिए एयर की रिक्वायरमेंट होती है, वो एयर को कहाँ से लेता है, एटमॉस्फेयर से ही लेता है। तो उसके अंदर जब एयर रिएक्ट करती है नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन वहाँ पे रिएक्ट करते हैं और नाइट्रिक ऑक्साइड फॉर्म करते हैं, यानी कि एनओ फॉर्म करते हैं। उसके अलावा जो आपके फर्नेसेज होते हैं इंडस्ट्रीज में, जितने भी फर्नेसेज होते हैं जहाँ पे आप मेटल्स को मेल्ट करते हो, तो उन फर्नेसेज में आपको पता ही है बहुत हाई टेम्परेचर होगा और उनको हाई टेम्परेचर जनरेट करने के लिए एयर की तो जरूरत होगी होगी फ्यूल को बर्न करने के लिए। तो उतने हाई टेम्परेचर में भी अगेन नाइट्रोजन और ऑक्सीजन आपस में मिलके नाइट्रिक ऑक्साइड फॉर्म करते हैं। तो आपको ये सोर्स पता चल गया कि ये नाइट्रिक ऑक्साइड का सोर्स क्या है। अब एक बार नाइट्रिक ऑक्साइड मिल गया तो अब क्या करते हैं हम, नाइट्रिक ऑक्साइड जो है वो अगेन फर्दर ऑक्सीडाइज होता है और फॉर्म कर लेता है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। क्या फॉर्म कर लेता है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। और ये नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है, ध्यान रखिए, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है ये वाटर वेपर के साथ यानी कि मॉइस्चर के साथ कंबाइन होके फॉर्म करता है दो बहुत ही इंपॉर्टेंट एसिड्स, यानी कि HNO2 and HNO3, nitric acid, nitrous acid and nitric acid. So HNO2 is your nitrous acid, HNO3 is nitric acid. तो ये हो गया हमारा sulphurous acid, this is your sulphurous acid, this is your sulphuric acid, correct, this is your nitrous acid, और चौथा है हमारे पास ये वाला acid, that is nitric acid. तो इस तरीके से ये सारे एसिड्स फॉर्म होते हैं। तो ये चार एसिड्स फॉर्म हो गए आपके, और ये चार एसिड्स बहुत हद तक रिस्पॉन्सिबल होते हैं Acid rain के लिए। अब एक और बता देता हूँ, कार्बोनिक एसिड। कार्बोनिक एसिड क्या करता है? कार्बोनिक एसिड फॉर्म होता है कार्बन डाइऑक्साइड से, और कार्बन डाइऑक्साइड आपको पता है जितने भी फॉसिल फ्यूल्स बर्न करते हैं उनमें सबसे ज्यादा कार्बन ही प्रेजेंट होता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन जो होता है वो उनमें जो प्रेजेंट होता है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है जब भी आप बर्न करते हो। और ये कार्बन डाइऑक्साइड क्या फॉर्म कर लेता है? कार्बोनिक एसिड फॉर्म कर लेता है। तो इस तरीके से ये सब होता है, ये सारे एसिड्स फॉर्म होते हैं एटमॉस्फेयर में। अब ये एसिड्स आपके एटमॉस्फेयर में आ गए। अब जब भी रेन होगी ना तो ये सारे एसिड्स रेन के साथ मिक्स हो जाते हैं और उस रेन को बना देते हैं एसिडिक, करेक्ट। तो I hope कि आपको ये Formation of acid rain समझ में आ गया होगा। अब रेन कितनी एसिडिक है, क्योंकि जनरली थोड़े बहुत, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड तो बहुत ज्यादा है हमारे एटमॉस्फेयर में, तो थोड़े बहुत कार्बोनिक एसिड भी अगर प्रेजेंट है तो थोड़ी बहुत रेन एसिडिक तो होगी ही होगी। रेन कितनी ज्यादा एसिडिक है और कब मैं उसको एसिडिक रेन कहूंगा, अदरवाइज रेन तो एसिडिक होगी ही होगी क्योंकि हमारे एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड ऑलरेडी प्रेजेंट है, तो एसिडिक तो होगी ही रेन। लेकिन सारी रेन को मैं एसिडिक रेन या Acid rain नहीं कह सकता हूं। Acid rain के लिए एक क्राइटेरिया होता है कि बहुत ज्यादा एसिडिक जब हो जाती है रेन, जब हार्मफुल होने लगती है हमारे लिए, उसको हम Acid rain कहते हैं। अब मैं कैसे मेजर करूंगा कि भाई इस रेन में एसिड बहुत ज्यादा है तो इसको Acid rain बोलते हैं, और इस रेन में एसिड बहुत कम है तो इसको नहीं बोलते हैं। उसके लिए एक मेजरमेंट का सिस्टम आता है जिसको हम कहते हैं पीएच। तो pH value क्या होती है? pH value is a scale, ये एक स्केल होता है जिसको हम कहते हैं pH scale. क्या कहते हैं उस स्केल को? pH scale. वो स्केल, वो जो लेंथ मेजर करने वाला स्केल है वो स्केल नहीं, स्केल का मतलब होता है मेजर करने का क्राइटेरिया। तो ये pH scale क्या होता है? It is a scale to measure the acidic और basic nature of a substance, कि कोई भी कितना ज्यादा एसिडिक या कितना बेसिक सब्सटेंस है, तो the extent of acidic और basic character in a substance, okay, is measured with the help of pH scale. तो pH scale की हेल्प से ही हम उसको मेजर करते हैं। अब ये pH scale होता क्या है, तो बेसिकली आपको बहुत ज्यादा डिटेल्स में जाने की जरूरत नहीं है। इसमें हमारे पास pH scale में नंबर्स होते हैं 1 टू 14, pH values जिनको हम कहते हैं, pH value होती है फ्रॉम 1 टू 14, इसको हम कहते हैं pH value. अब एक चीज ध्यान रखना, pH में P स्मॉल होता है, H कैपिटल होता है। अब इसको H क्यों बोलते हैं आप अगले साल पढ़ोगे, अदरवाइज ये बहुत लेंदी भी हो जाएगा और आपका कोई लेना देना भी नहीं है फिलहाल इस चीज से। तो pH value 0 टू 14 का इसमें स्केल होता है, यानी कि नंबर जो होते हैं 0 से लेके 14 तक होते हैं। अब अगर कोई भी सब्सटेंस है, अगर उसका pH 0 टू 7 है, यानी कि लेस देन 7 है, तो उसको हम कहेंगे दिस इज एसिडिक। अगर इट इज 7 है, इक्वल टू 7 है, देन इट इज न्यूट्रल। और if it is greater than 7, ध्यान रखिए, if it is greater than 7 then it is basic. क्या बताया मैंने कि pH value 7 से जितनी कम होगी उतना ज्यादा एसिडिक होगा, यानी कि pH value अगर 1 है तो बहुत ज्यादा एसिडिक होगा, 2 है थोड़ा कम एसिडिक होगा, 3 होगी तो थोड़ा और कम एसिडिक होगा, 4 होगी pH value किसी सॉल्यूशन की तो और कम एसिडिक होगा, 5 होगी तो और कम, 6 होगी तो और कम, और 7 होगी तो बिल्कुल भी एसिडिक नहीं होगा, वो न्यूट्रल हो जाएगा। 7 से जैसे ही बढ़ता है तो एसिडिक नहीं हो जाता है, फिर वो बेसिक रह जाता है। तो बेसिक होगा, 8 पे बेसिक, 9 पे और ज्यादा बेसिक, 10 पे और ज्यादा बेसिक, 11 पे और ज्यादा, 12 पे और ज्यादा, 13 पे और ज्यादा, और 14 पे सबसे ज्यादा। तो इस तरीके से हम मेजर करते हैं pH value को। 0 pH है तो इसका मतलब बहुत ही ज्यादा वो एसिडिक है, तो जितना कम pH value होगी उतना ज्यादा एसिडिक होगा। 7 से कम पे ही एसिडिक होता है, 7 से ऊपर जब हम जाते हैं तो एसिडिक नहीं रहता, वो बेसिक हो जाता है, और 7 से जितना ऊपर होगा वो उतना बेसिक सॉल्यूशन होगा। एसिड्स एंड बेसिस के बारे में आपने पढ़ा होगा। तो आई होप कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी कि ये pH scale, pH value किस तरीके से हमको हेल्प करती है, किस चीज को पता करने के लिए, Acid rain के बारे में पता करने के लिए कि वो कितनी एसिडिक है, कितनी ज्यादा या फिर कितनी कम एसिडिक है। अब हम एक चीज के बारे में बात करते हैं कि Acid rain का pH कितना होता है। न्यूट्रल, मैंने अभी आपको बताया कि न्यूट्रल तो जनरली बहुत रेयर चांस है कि आपका जो रेन है वो न्यूट्रल हो जाए। मैंने बताया कि कार्बन डाइऑक्साइड तो होती है एटमॉस्फेयर में और उसकी वजह से वो कार्बनिक एसिड बनाएगा ही बनाएगा, तो pH value जो है वो 7 से कम ही रहेगी, यानी कि वो एसिडिक रहेगा ही जनरली। तो ज्यादातर जो रेन होती है वो एसिडिक तो होती ही होती है, बट उसको हम Acid rain नहीं बोलते हैं। जब वो बहुत ज्यादा एसिडिक हो जाती है, कितने, when its pH value is less than 5.6, 5.6 से कम अगर उसकी वैल्यू है, pH value अगर इससे कम है, then it is called acid rain. अगर 5.6 से ऊपर उसकी वैल्यू है then it can not be called acid rain. इसको हमको Acid rain बोलने की जरूरत नहीं है, इसको हम Acid rain नहीं कह सकते, भले ही थोड़ा सा एसिडिक है क्योंकि वो हमारे लिए इतना हार्मफुल नहीं होती है। तो अगर 5.6 से कम इसकी वैल्यू है तो तभी हम इसको क्या कहेंगे, Acid rain कहेंगे। तो आई होप कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। और 5.6 से जितनी कम वैल्यू होती जाएगी, P-, pH value जितनी कम होती जाएगी, वो Acid rain उतनी ही खतरनाक हमारे लिए होती जाएगी। तो ये चीज आप ध्यान में रखिए।
कि the pH value of acid rain is generally less than 5.6। तो ये तो आपको समझ में आ गया होगा और ये pH scale का भी आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। तो अब हम बात करते हैं effects of acid rain. Acid rain के Effects क्या-क्या होते हैं, हमारी दुनिया पे क्या इफेक्ट इसके पड़ते हैं। तो आप खुद सोचिए क्या-क्या होता होगा पीएच इसके Acid rain के इफेक्ट। देखिए, क्योंकि एसिड है तो एसिड से जो भी इफेक्ट होते हैं वो सब हमको देखने को मिलेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग। सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे सॉइल के बारे में। तो आपको पता है कि Acid rain, रेन जब भी होती है तो कहाँ गिरती है? हमारे घर पे गिरती है, हमारे फील्ड्स में गिरती है, खेतों में गिरती है, उसके अलावा जो रिवर्स है उनमें गिरती है, पॉन्ड्स में। तो जितने भी बॉडीज़ हैं, वाटर बॉडीज़ हैं, हमारे मॉन्यूमेंट्स हैं, हमारे बिल्डिंग्स हैं, उनके ऊपर गिरती है, हमारे अलग-अलग स्ट्रक्चर जो हमने खुद से बनाए हैं उन पे गिरती है। अदरवाइज उसके अलावा और क्या है, जो आपके खेत हैं, फील्ड्स जो हैं, वहाँ पे गिरती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सॉइल की कि सॉइल पे क्या इफेक्ट होता है। तो एसिड्स क्या होते हैं कि सॉइल में आपके जो मिनरल्स होते हैं उनके साथ रिएक्ट कर लेते हैं और रिएक्ट करके कुछ और कंपाउंड्स फॉर्म कर लेते हैं। इसकी वजह से क्या होता है कि जो मिनरल्स होते हैं सॉइल में, क्योंकि उन्होंने कुछ और कंपाउंड्स फॉर्म कर लिए, तो मिनरल्स जो होते हैं सॉइल में वो कम हो जाते हैं, यानी कि सॉइल जो फर्टाइल होती है पहले वो अपनी फर्टिलिटी लूज कर लेती है, फर्टिलिटी सॉइल की कम हो जाती है। उसके साथ साथ क्योंकि सॉइल की फर्टिलिटी कम होती है, दूसरा प्रॉब्लम क्या होता है, क्योंकि सॉइल में एसिड बहुत ज़्यादा हो जाता है तो इसकी वजह से सॉइल एसिडिक हो जाती है, और बहुत ज़्यादा एसिडिक अगर सॉइल हो गई तो ऑटोमेटिकली उसकी फर्टिलिटी कम हो जाएगी, क्योंकि एसिडिक सॉइल में आपके जो क्रॉप्स हैं सारी क्रॉप्स ग्रो नहीं कर पाती हैं, तो बहुत ज़्यादा क्रॉप्स के लिए ये बहुत खतरनाक भी होता है। तो क्रॉप आपकी मतलब कुल मिलाकर सॉइल की फर्टिलिटी खत्म हो जाती है। तो पहले किस चीज़ को नुकसान पहुंचाता है? Fertility of soil. Fertility जो होती है सॉइल की, ये क्या हो जाती है? खत्म हो जाती है एकदम। किसकी वजह से? Acid rain की वजह से। दूसरा, प्लांट्स को ये खराब करती है। तो होता क्या है कि जो आपके प्लांट्स होते हैं, प्लांट्स में जब भी Acid rain गिरती है तो इसकी वजह से उनकी लीफ जो है, उनकी लीफ क्या हो जाती है? येलो हो जाती हैं। ध्यान रखिए, लीव्स जो होती हैं प्लांट्स की वो येलो हो जाती हैं। और आपको पता है प्लांट्स की लीफ का क्या रोल होता है, लीव्स क्या करती हैं प्लांट्स में, वो फोटोसिंथेसिस में हेल्प करती हैं। जो ग्रीन पिगमेंट होता है क्लोरोफिल, अगर वो ही नहीं रहेगा तो प्लांट्स अपने फूड कैसे प्रिपेयर करेंगे, और अगर फूड प्रिपेयर नहीं करेंगे तो प्लांट्स will die. तो यहाँ पे यही प्रॉब्लम होती है, क्योंकि लीव्स को येलो कर देते हैं तो उसकी वजह से प्लांट्स खत्म हो सकते हैं, प्लांट्स will die. चलिए, तो ये तो हो गया प्लांट्स पे इसका असर। अब हम बात करते हैं वाटर बॉडीज पे क्या असर होता है। तो वाटर बॉडी, क्योंकि वाटर बॉडी एसिडिक हो जाती है सारी वाटर बॉडीज, तो एसिडिक वाटर बॉडीज में क्योंकि जो प्लांट्स एंड एनिमल्स होते हैं उनके लिए एक सर्टेन पीएच चाहिए होता है कि भाई पानी है, पानी में जब तक प्लांट्स और एनिमल रह रहे हैं, नॉर्मल वाटर है, नॉर्मल वाटर का ध्यान रखिए, वाटर का पीएच जो होता है ना, जो प्योर वाटर होता है, बेसिकली जो भी मिनरल वाटर हमारे पास हम पीते हैं वो प्योर वाटर नहीं होता है, उसमें बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, ऑब्वियसली हमारे लिए यूजफुल भी होते हैं, बट जो नॉर्मल वाटर होता है, मीन्स जो प्योर वाटर होता है, उसका पीएच जो होता है सेवन होता है।
राइट। अब पीएच जनरली सेवन के आसपास ही रहना चाहिए, करेक्ट। लेकिन जब Acid rain होती है और वाटर में ये एसिड मिलता है तो उसकी वजह से पीएच सेवन से बहुत कम हो जाएगा। अब पीएच जब सेवन से कम हो जाएगा तो इसमें जो प्लांट्स हैं और एनिमल्स हैं, क्योंकि प्लांट्स भी होते हैं ना वाटर में, जो एल्गी वगैरह जो होते हैं या बहुत सारे जो एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं, बहुत ज़्यादा एनिमल्स होते हैं जैसे फिशेज वगैरह जो भी होती हैं, उनको भी तो कुछ पीएच चाहिए होगा ना। ऐसा तो नहीं कि एसिड, बहुत ज़्यादा एसिड आपने रेन में मिला, मीन्स वाटर में मिला दिया और तब भी फिश सर्वाइव कर पाएगी। तो वो जब एसिडिक हो जाता है वाटर, उसकी वजह से ये क्या नहीं कर पाते हैं, वहां पे सर्वाइव नहीं कर पाते हैं and many plants and animal species will die, they will extinct. वो एक्सटिंक्ट ही हो जाएंगे, वो वहां से खत्म हो जाएंगे उस रीजन से जहां पे जो वाटर होगा वो ज्यादा एसिडिक हो जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है जो कि मैंने आप लोगों को बताया। तीसरा, हमारे जो स्ट्रक्चर्स होते हैं जैसे ब्रिजेस हैं, करेक्ट, ब्रिजेस हैं या फिर आपके रेलवे ट्रैक्स हैं या फिर आपके मॉन्यूमेंट्स हैं। आपने ताजमहल का नाम तो सुना ही होगा कि वो कलर लूज करता है, उसका कलर फेड होते जा रहा है। क्यों? Acid rain की वजह से, क्योंकि ये मार्बल होता है कैल्शियम कार्बोनेट और कैल्शियम कार्बोनेट के साथ एसिड रिएक्ट करता है, तो इसकी वजह से क्या होता है, ये अपना जो कलर है वो लूज कर रहे हैं। बिल्डिंग्स या फिर आपके जो स्ट्रक्चर्स हैं वो अपनी स्ट्रेंथ लूज कर रहे हैं, क्योंकि जो मेटल्स, क्योंकि मेटलिक आपके जनरली क्या होते हैं, ये स्ट्रक्चर्स होते हैं, तो मेटल्स के साथ जो एक्टिव मेटल्स होते हैं उनके साथ Acid rain जो है एसिड रिएक्ट करता है और एसिड रिएक्ट करके उनको धीरे धीरे वीक बनाता रहता है। तो आपके जो स्ट्रक्चर्स हैं वो वीक हो जाते हैं, जो आपके मॉन्यूमेंट्स हैं उन पे हार्मफुल इफेक्ट होता है। दिख ही रहा है कि ये धीरे धीरे फेड होते जा रहे हैं, अपनी जो शाइनिंग है वो लूज करते जा रहे हैं, तो उनकी वैल्यू धीरे धीरे क्या होती जाती है, डिग्रेड होती जाती है। तो ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा कंसर्न का सब्जेक्ट हो गया, बहुत बड़ी बड़ी कंसर्न हो गई। तो ये सारे हो गए Effects of acid rain. तो I hope कि आपको Effects का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि क्या-क्या हार्मफुल इफेक्ट इस Acid rain के होते हैं। अब हम बात करते हैं methods to control. देखिए मेथड्स कहाँ छुपा हुआ है हमारे कंट्रोल करने के लिए, वो छुपा है सोर्स में। पहले हमको ये तो पता चले कि आ कहाँ से रहा है, कैसे ये Acid rain फॉर्म हो रही है, और एक बार हमको पता चल गया तो हमको एक रास्ता भी मिल जाता है कि कैसे हम इनको कंट्रोल कर सकते हैं। तो बेसिकली ये जितनी भी गैसेज हैं ये सारी गैसेज हैं Acid rain के लिए रिस्पॉन्सिबल। अब ये गैसेज Acid rain के लिए अगर रिस्पॉन्सिबल हैं तो इन गैसेस को एटमॉस्फेयर में ज्यादा से ज्यादा जाने से हम रोक सकें तो हम Acid rain को काफी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। तो हमारा मेन मोटिव क्या रहेगा कि ये जो गैसेज हैं इनको एटमॉस्फेयर में ना जाने दिया जाए। सल्फर डाइऑक्साइड तो एटमॉस्फेयर में ही बनती है सल्फर डाइऑक्साइड की वजह से, तो इसका मतलब सल्फर डाइऑक्साइड को और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड भी किससे बनती है, नाइट्रिक ऑक्साइड से। तो इन गैसेस को ना जाने दिया जाए आपके एटमॉस्फेयर में। ये गैसेस जाती कहां से, एक तो फॉसिल फ्यूल को बर्न करके, पहला। दूसरा आपके इंडस्ट्रियल जो वहां पे आप फ्यूल बर्न करते हो इंडस्ट्रीज में, वहां से जाता है, ठीक है। और तीसरा कहाँ पे, कहाँ पे बोला था मैंने, व्हीकल्स जितने भी होते हैं आपके ट्रांसपोर्टेशन में, उनसे ये सारे पॉल्यूशन पॉल्यूटेंट्स जो होते हैं, ये गैसेस जाती हैं। तो क्या करना पड़ेगा, इन पे थोड़ा सा हमको कंट्रोल रखना पड़ेगा। कंट्रोल या तो हम बंद ही कर दें, आपने आपको पता भी होगा अब हम हाइब्रिड जो व्हीकल्स हैं उनको यूज कर रहे हैं, या फिर हम कंप्लीटली ग्रीन व्हीकल्स को यूज कर रहे हैं जहां पे हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी का यूज कर रहे हैं, ना कि फॉसिल फ्यूल्स का, यानी कि डीजल पेट्रोल, इसको छोड़ के अब हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ जा रहे हैं, इलेक्ट्रिक कार्स, ट्रक्स, बसेज वगैरह जो भी हैं उनकी तरफ जा रहे हैं, ताकि ये जो हार्मफुल गैसेज हैं वो एटमॉस्फेयर में ज़्यादा ना जा सकें। तो एक तरीका तो ये है कि इनको एलिमिनेट ही कर दिया जाए, लेकिन जब तक हम एलिमिनेट नहीं कर पा रहे हैं तब तक, क्योंकि इंडस्ट्रीज तो बंद कर नहीं सकते हैं क्योंकि प्रोग्रेस सारी रुक जाएगी उसकी वजह से, तो हमको क्या करना पड़ेगा उसके लिए, हमको उसके लिए कंट्रोल करना पड़ेगा, मीन्स कि कम से कम एलिमिनेट हो ये गैसेस। तो हम कुछ तरीके यूज कर सकते हैं, जैसे हमारी कार्स जो हैं इनमें हम कैटालिटिक कन्वर्टर्स यूज कर सकते हैं। कन्वर्टर्स क्या करते हैं कि ये जो नाइट्रिक ऑक्साइड है, ये जो नाइट्रिक ऑक्साइड प्रोड्यूस होती है वहां पे, इस नाइट्रिक ऑक्साइड को वापस किस में कन्वर्ट कर देते हैं, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में, और हार्मफुल नाइट्रिक ऑक्साइड जो होती है वो आपके एटमॉस्फेयर में नहीं आ पाती। तो काफी हद तक हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं बाय यूजिंग कैटालिटिक कन्वर्टर्स। तो उसी तरीके से तो ये आपके व्हीकल्स में यूज हो सकता है। उस सेम उसी तरीके से हम जो इंडस्ट्रीज में जो चिमनीज होती हैं उन चिमनीज में हम फिल्टर्स यूज करें कि जो इन गैसेस को कैप्चर कर ले और ब्रेक डाउन कर ले। तो इस वजह से फिल्टर्स हम यूज कर सकते हैं इन चिमनीज में, और उससे क्या होगा कि जो गैसेस हैं वो कम से कम आपके एटमॉस्फेयर में जाएंगी, और कम से कम आपके एटमॉस्फेयर में जाएंगी तो एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन बहुत कम होगा। बाकी कार्बन डाइऑक्साइड को एलिमिनेट करने का तो बेस्ट मेथड आपको पता ही है, more and more plantation. Fossil fuels को जितना कम हम यूज करें, देखिए पॉल्यूशन को ना, एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन को कम करने का बेस्ट तरीका तो वही है कि हम ग्रीन एनर्जी की तरफ जाएं, फॉसिल फ्यूल्स को कम से कम बर्न करें, सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, इनको ज़्यादा यूज़ करें ताकि ये फॉसिल फ्यूल्स बर्न ना करना पड़े, तो सल्फर डाइऑक्साइड वगैरह जैसी गैसेज ना बने, कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह जैसी गैसेज ना बने। तो सबसे अच्छा तरीका तो वही है, बट ऑब्वियसली इसमें भी धीरे धीरे टाइम लग रहा है, तब तक बाकी के मेजर्स भी हमको लेने पड़ेंगे, केवल इनको सिर्फ एकदम से हम एलिमिनेट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अभी हम लोग कोल जैसे या फॉसिल फ्यूल्स पे, कोल पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हैं। तो जब तक हम इन पे डिपेंडेंसी रख रहे हैं, धीरे धीरे हम ग्रीन एनर्जी की तरफ भी जा रहे हैं, हम सोलर एनर्जी पे काफ़ी डिपेंडेंट होने की कोशिश कर रहे हैं, उसके अलावा न्यूक्लियर एनर्जी की तरफ भी हम जा रहे हैं। तो इनको कम से कम करने के लिए तब तक हम क्या करेंगे, फिल्टर्स जैसे यूज चीज़ें यूज़ करेंगे ताकि गैसेस को, इन गैसेस को एटमॉस्फेयर में जाने से रोका जा सके। तो आई होप कि आपको ये लेक्चर समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं, कोई भी डाउट्स हैं, तो आप मुझे कमेंट्स, फेसबुक, इंस्टाग्राम कहीं पर भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। So this is all in this lecture. Thank you very much.